गूद मॉर्निंग माइडिय स्टुटेंट, वेलकम बैक तो सुब्रसिंग चिल्रेंड एकेडमी ऑनलाइन क्लासेज, दिस अंगर द्यादो, तोड़े आम गोईं तो डिसकस यो निव टॉपिक, द इयर, बेटा प्रिबियस क्लास में आलडी हम लोगों ने डिसकस किया कि हु और उसमें हमने वोकल कॉट्स की बात की, लिगामेंट्स की बात की, और जब हमारे लंग से एयर बाहर निकलता है, तो वहाँ वाइब्रेशन होता है, जिससे साउंड प्रोडियूस होती है, हम आलडी इस बात को जानते हैं बिटा, कि वाइब्रेशन जब होगा, तो साउंड चैटर की बात की जाए, और एयर की बात न की जाए, तो यह तो बहुत गलत बात हो जाएगी, क्योंकि अगर एयर की बात नहीं की जाएगी, तो फिर हमें फील ही नहीं होगा, पता ही नहीं चलेगा, कि साउंड प्रोडियूस भी होता है, तो साउंड को है जो आपके बोल्ट पर आलड़ी पहले से बनाया हुआ है हमने इस डाइग्राम को पहले इसलिए बना लिया बेटा थाकि हमें टाइम ज्यादा नर्व ले ठीक है हुमन इयर का डियाग्राम से यह इंटर्नल स्टक्चर है हुमन इयर का और यह बाहर हम देखते हैं जिसको पिन्ना भी कहा जाता है यह पिन्ना वाला पार जो बाहर हमारा दिखाई पड़ता है तो यह हमारा इंटर्नल इयर का पार्ट से है और इधर जो आपको दिखाई करता है यह sound को detect करता है ठीक है प्या करता है बेटा sound को detect करता है तो ear का जो यह पिन्ना वाला parts है जो बाहर है यह sound जो वेव आती है इसके through वो कहां पर इंट्री देती है बेटा outer inner में अगर हम inner ear की बात करें तो ear को mainly जो है थ्री parts में डिवाइट किया गया है outer ear और दूसरा हमारा है middle ear और third हमारा है बेटा inner ear ठीक है तीन पार्ट में डिवाइट किया गया है जब sound की वेव जैसे suppose करिए कि कोई एक sound यहां से produce हो रहा है चले एक हमने एक छोटा सा और डाइगरम से बाते है suppose करिए कि यहां से कोई sound produce हो रहा है अब यह ear के थूँ जो है वो कहां जाएगा वो पिन्ना के थूँ इंटर करेगा किसमे outer ear में outer ear हमारे ear का ऐसा पार्ट होता है जो sound की वेव को collect करता है अगर आपसे कोई कहे sound को collect करने का काम ear के किस पार्ट का है बिटा तो याद रखना है outer ear का है अगर आपसे question पूछा जाए या आपसे कोई ये पूछे कि हमारे ear में कौन सा ऐसा part है जो sound की wave को या sound के vibration को collect करता है ठीक है vibration की बात अगर की जाए तो वो wave में ही convert होती है through air ठीक है air के through wave जो air में wave बनता है जो हमें visible नहीं जो दिखाई नहीं देता पर वो wave के through ही हमारे ear तक आता है तो उसको यानि sound के wave को collect करने का काम किसका होता है बेटा outer ear का है अब यहां से जो पिन्ना के through यानि जो sound आई है बाहर से यह sound जब आगे मतलब पिन्ना के through हमारे किसमें इंट्री करेगी outer ear वाले parts में जो canal दिखाई दे रहा है यह tube like structure दिखाई दे रहा है तो इसी को outer ear करते है अब इसी से जो wave होगी sound की वो आगे क्या करे ही move करते हुए आगे जाएगी हमारे middle वाले ear के pass लेकिन जैसे ही यह outer ear जहाँ पर इंद हो रहा है वहाँ पर एक membrane होती है जिसका नाम है tympanic membrane और इसी को हम ear drum के नाम से भी जानते हैं तिंपेनिक membrane या ear drum करते हैं अब यह जो wave यहाँ पर गई है तो यह tympanic membrane है जो wave हमें बाहर दिखाई नहीं दे रही थी reality में वो एक wave के थुआ रही है यानि कि अगर हम आप बोल रहे हैं आप उधर हमें सुन पा रहे हैं इसका मतलब जो यह बीच में gap है ना वहाँ जो ear present है यहाँ पर sound wave के form में यानि कुछ इस form में आगे move कर रही है अब यह move करते हुए जब इस ear drum यानि तिंपैनिक membrane के पास क क्योंकि यह biology का part है और अभी हम पढ़ रहे हैं present time में physics ठीक है लेकिन फिर भी maximum part यहाँ पर draw किये गए हैं अब इस ear drum से बिटा तीन bone हमारे ear में three bones होती है ठीक है malleus incus stepage ठीक है malleus incus or stepage और आप सबको पता है कि हमारे पूरे body की सबसे smallest bone कौन सी है कौन सी है चलिए comment box राइट करके बताएंगे हमारे body की सबसे smallest bone कौन सी है अब देखें ध्यान से बिटा ear drum जो होता है यानि टिंपैनिक membrane जो है बिटा वो इस वाले place पर आप जो ठीक है malleus incus stepage जो ये क्या होती है एक दूसरे से attach होती है अब इस वाले part को बेटा इस वाले part को कहा जा रहा है middle ear middle ear वाले part में ही हमारी bone ठीक है अब यह जो message है यानि जो wave है वो ear drum के थू चला गया bones के थू मतलब ear drum के थू वो पहुंचा कहा पर बेटा middle ear में और middle ear में transfer कर दी वेटा किस के पास inner ear के पास यहां देखे attach है ना यह inner ear का part है यहां पर इसको यह message attach मतलब यह message send कर दिया गया जिसे ठीक है इसको हम clock किया भी बोलते है clock किया ठीक है तो इस inner जो हमारी bones है वो message को transfer कर दी inner ear के पास अब जो inner ear है इस inner ear में liquid present होता है प्रेटा क्या होता है उसके अंदर liquid होता है ठीक है अब अब वो जो wave आर ही थी drum से इस ear drum से ठैकराई इar drum जो है उसके बाद bones को क्या किया बेटा push किया उसने और bones जो तीनों थी वो जो है वो हीट कर दी किसको जाके inner ear वाले part को है ना एक दुसरे से connect होते हैं तो वो inner ear inner ear वाले part को उसने क्या कर दिया, यहाँ पर inner ear वाले part को उसको क्या कर दिया, उसने, उसको उन्होंने hit किया, ठीक है और जैसे ही hit करेगा inner ear के अंदर है, लिक्विड present, क्या present है liquid present है, और जब वो जो liquid की बात कि anytime, तो उस liquid में होता है, क्या, उस liquid में wave हो जाती है जैसे अगर हम कहें एक pond से चोटा सा, उसमें आप एक चोटा सा पत्थर फेग दो, तो उसमें wave आपको दिखेंगी, वैसे ही हुआ है, जैसे ही inner membrane वाले parts को यहाँ पर hit करती है, वैसे ही उस liquid के अंदर wave start हो जाती है, अब उस wave की वज़ा से, उस inner ear के अंदर, inner ear का जो parts है, इस इसमें छोटे-छोटे hair पाए जाते हैं, ठीक है, इसमें hair होते हैं, जब liquid में, liquid में, अगर wave start होगा, तो क्या, जो hair है, ठीक है, जो inner membrane में, sorry, inner ear में जो hair है, उसमें भी तो wave होगा, होगा की नहीं होगा, simple सा मतलब है, होगा, hair like structure होता है, reality में hair नहीं होता हो, hair like, छोटे-छ structure होते हैं, ठीक है, अब जब उसमें wave होगा ना, तो इसका connection बेटा, इसका connection होता है auditory nerve से, और ये nerve हमारे brain तक चुड़ी होती है, ठीक है, brain तक हमारे जुड़ी होती है, और फिर उस vibration को हम क्या करपाते हैं, बेटा, सुन पाते हैं, reality में हमारे ear का काम है, sound को detect करना, sound को एक तरीके से capture करना है, लेकिन जो सुनने का काम है, वो हमारा brain करता है, ये बात में सा समझ लेजी, सुनने और समझने का काम हमारा brain करता है, तो बेटा, एक बार फिर से revise करते हैं, ध्यान से देखेंगे आप लोग, ear के parts को कोई doubt नहीं रखना है, है ना, एकदम simple है, ear, जब sound बाहर से produce होता है, तो हमारी ear वाले parts में ये बाहर पिनना है, ये क्या करता है, वो रुकता है उसको, ठीक है, wave को रुकता है, अभी जो wave है, ये हमारी, जो ear को कितने parts में divide किया गया है, बेटा, तीन parts में outer, middle and inner, ठीक है, outer, middle and inner, तीन parts में divide किया गया है, अभी जो wave बाहर से आई हैं, यह collect होकर outer ear के through, यह यह canal है इस canal के through कहाँ पर पहुंचती हैं बेटा एक पतली सी membrane लगी होती है canal के end में, जिसकों टिंपानिक membrane या ear drum करते हैं बेटा अब जब यह wave move करते हुए आएगी आदे की तरफ ऐसे move करते हुए तो यह हमारे drum को क्या करेगी vibrate कराएगी, जब drum vibrate करेगा तो middle ear वाले parts में बेटा three bones होती है, malleus, incus और stiffage, यहां तीनों bones में होती है क्या, एक, एक समझ लीजिए hammering type होता है यहांपर, है ना जैसे ही membrane क्या करेगा, vibrate करेगा वैसे ही bone जो है, एक दूसरे को hammer करेगी, अब यह message vibration, इस bone के थूप पहुँच जाएगा, किसके पास बेटा, inner ear के पास, सारा काम inner ear का है inner ear वाले parts में बेटा liquid present होता है, इसके अंदर liquid होता है और उसके parts, neatly वाले parts में समझ लो, वहांपर hair like structure होता है, अब जैसे ही hit तरेगा आप जैसे आप किसी points में क्या करते हैं एक पत्फर मारते हैं, तो उसमें wave बनती है वैसे ही bones की hit की वज़े से liquid में बनेगा एक wave, ठीक है हल चल होगी एक तरीके से, और नीचे जो hair like structure है, उसमें भी क्या होगा एक तरीके से wave आएका उसमें, और इसका connection होता है बेटा, जो hair like structure यहां दिखाई दिया जा रहा है, इसका connection होता है auditory nerve के थ्रू हमारे brain से ठीक है, एक electrical signal भेजा जाता है हमारे brain को, ठीक है कौन सा signal, electrical signal भेजा जाता है यहाँ पर होती है auditory nerve ठीक है, neurons हमारी message को एक प्लेस तर दूसरे प्लेस तर ट्रांसफर करते है तो यहाँ पर neurons लगे होते हैं इस hair में, जब यह move करता है vibration की वज़े से, तो यह message हमारे कहाँ पर जाता है, बेटा message जाता है auditory nerve के थ्रू हमारे brain तक, और brain उस sound को detect करता है, कि वो sound this type की sound है, याईनि brain हमारा सुनने का नाम करता है I hope कि आपको ear वाला concept बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा बेटा, अब हम move करेंगे अपने next topic की तरफ, जो कि बहुत ही छोठी topic है, next topic loudness discuss करेंगे, और इसके बाद pitch discuss करेंगे, और last अगर, तो loudness जो होता है वो amplitude पर depend होता है, तेक है, किस पर depend होता है, फ़ले इसका definition राइट करेंगे the the loudness of the sound sound depend upon depend upon amplitude of vibration amplitude of vibration, ठीक है, यहनि कि sound की जो loudness है वेटा, वो amplitude पर depend करती है, अगर amplitude जादा होगा, तो loudness क्या होगी, जादा होगी, और अगर amplitude कम होगा, तो loudness जो होगी, वो feeble होगी, ठीक है, यहनि जो sound होगी, वो feeble होगी, अब यह amplitude वाले concept को समझ लो बेटा, जैसे अगर हम कहें कि amplitude और loudness का, क्या, जिसमें हमने previous class बताया, यह वाइस वर्सा है, amplitude बढ़ा दो loudness बढ़ जाएगा, loudness बढ़ा तो amplitude बढ़ जाएगा, ठीक है, इसको समझते हैं, इस छोटे से डाइग्राम की, amplitude क्या है, higher, मतलब, एक higher distance की बात की जाती है, displacement की बात की जाती है, जो oscillation body है, वो अपने longest या highest distance कवर कर ले, वो उसी का होता है, वो amplitude होता है, तो यहाँ पर देखेंगे ध्यान से, अगर amplitude कम होगा, अगर ऐसे इस तरीके का wave बन रहा हो, ठीक है, अगर इस तरीके का wave बन रहा है, मतलब क्या है पेटा, यहाँ पर amplitude कम है, as compare to, अगर इस तरीके का आगे चलके वेव बन गया तो अगर हम कहेंगे यहां amplitude कम है और यहां amplitude जादा जैसे यहां पर amplitude कितना है यहां यहां पर कितना है बहुत ही चोटा साथ तो यहां पर अगर इसका इसका comparison करें इस आगे वाले डाइग्राम्स के थूप मतलब जो आगे विव दिखाई जा रही है तो यहाँ पर amplitude ज्यादा है मतलब यहाँ loudness है यहाँ sound यहाँ फीवल है और यहाँ पर loud है ठीक है तो loudness of sound depend upon amplitude of vibration ठीक है यहाँ vibration जो amplitude of vibration यहाँ amplitude पर depend करता है क्या loudness अगर amplitude कम होगा तो sound फीवल होगी यहाँ कम होगी है और अगर amplitude बढ़ गया तो sound लाउड हो जाएगी क्लियर है sound को measure किसे करते हैं वेटा decibel से यहाँ जिसको हम B और B के नाम से आपते हैं है ना decibel से इसको measure किया जाता है अब next topic discuss करें वेटा हमारा loudness के just बाद हम एक topic discuss करना चाहेंगे हमारा होगा वो pitch आपने low pitch high pitch wise का नाम तो सुना होगा pitch के बादे में discuss करें तो pitch का कुछ points जो है loudness से मिलते हुए हैं पर इसको भी पले difference कर लेते हैं है तो the pitch of sound the pitch of the pitch of sound depend upon depend upon frequency of vibration frequency of vibration यहाँ पर बेटा loudness amplitude पर depend है और pitch जो है frequency पर डिपेंड है frequency का मतलब क्या है जैसे suppose करो कि हम बोल रहे हैं या कोई एक male और female comparison करें और हमने कह दिया कि यहाँ एक diagram हमने बना दिया चलिए एक simple diagram बना दिया ठीक है एक female और यहाँ पर एक male इसने sound produce किया तो एक second में जो frequency आ रहे है बेटा वो कुछ समझ लो कि 3, 4, 5 इतनी है आ रहे है है ना suppose करी कि एक second में जो frequency आई है वो 4i है या 5i 4 to 5i male जब बोल रहे है और जब फिमेल एक बोल रही थी उस time पर जो frequency थी एक second में जो frequency आ रही थी बेटा वो आ रही थी कितनी आ रही थी suppose करिये 10 to 12 आ रही थी जब frequency ज़्यादा हो जाएगी तो pitch high हो जाएगा frequency ज़्यादा होगी तो pitch high होगा और frequency कम होगी तो pitch low होगा इसलिए एक adult male जिसकी age 12 से एबब है वैसे तो वो teenager की केटेगरी में आते हैं और उसके बाद after 19 वो adult की केटेगरी में आने लगते हैं यानि अगर एक person जो male है जिसकी age 12 से एबब है ठीक है 12 से एबब है तो उसकी ज होती है बेटा वो हो जाती है लो का मतलब यह हुआ कि जो बोल रहा है तो एक सेकंड में जो frequency है वो कम आ रही है as compared to female यानि male जब बोलता है जैसे हम बोल रहे हैं तो इस time पर जो हमारे wise के frequency है वो क्या हो वो क्या एक सेकंड में कम आ रही हो आएगी अगर हम एक female को हम कहें आ बेटा वो कितनी आई 4-5 आ रही है और female की किसमें एक सेकंड में 10-12 आ रही है तो यहां पर क्या हुआ कि pitch की category यानि pitch का definition क्या है the pitch of sound depend upon frequency of vibration यानि जो pitch है वो depend करता है किस पर बेटा frequency of vibration यह फ्रक्वेंसी पर तो अगर आप से question यह कर ले कि drum low pitch है या high pitch दो drum बसते हैं साधी म आप लोगों ने देखा होगा marriage में किसी के बसते होगा तो जो drum की frequency होता है वो low pitch होती है हमारी frequency भी क्या है low pitch यानि हम जब भी कुछ बोलते हैं और हमारा comparison अगरके female से कराया जाए तो हम जब बोलेंगे तो जो frequency आएगी female की comparison में हमारा कम होगा इसलिए हमारी wise low pitch होती है और music आज का last topic है music music क्या है एक type का ये भी है vibration एक type का ये भी है sound जो की क्या करता है ये pleasant sensation देता है हमारे ear को ठीक है pleasant sensation on the ear जब आप stress में होते हैं या आपको कुछ अच्छा नहीं लग रहा हो तो system में पर music सुन रहे होते हैं होता है ना ऐसा please and sensation देता है कौन music अगर हम कहें कि एक ऐसी प्लेस पर चलेगा है या जहां पर noise ज्यादा है चिला है मतला बहुत बहुत जाद motor cards है या sound ही बहुत जाता तीजी के साथ बज़े रहा है तो वहाँ पर noise हो जाता है लेगि music जो है वो slow होता है आपने कार में headphone, earphone लगा कर क्या करते हैं सुनते हैं तो हमारे mind को एक सुकून मिलता है यानि हमें pleasing sensation देता है कौन? music तो music के कई सारे instrument है, music कैसे produce होता है? instrument के थ्रू produce होता है, कुछ example, जैसे कुछ music जो है string के थ्रू, कुछ instrument जो होते है, string, instruments होते है, जो string के थ्रू क्या होता है, music produce होता है, जैसे guitar सितार हो गया, string, और कुछ ऐसे होते है, जो air के थ्रू, music produce किया जाता है, जैसे flute हो गया हमार harmonium हो गया है तो यह सभी instrument आप लोगों ने देखा होगा यानि music और noise में बहुत बड़ा difference है music जो है यह present sensation देता है हमारे ear को लेकिन noise जो होता है painful sensation देता है अगर music को loud कर दिया जाए तो noise में convert हो जाएगा तो music का amplitude होना चाहिए जो loudness होनी चाहिए वो एक limit में होनी चाहिए इसकी वज़ा से हमें क्या होता है एक pleasant sensation देता है I hope कि यह music वाला topic pitch और loudness यह तीनों topic आपको clear हो गया होगा बेटा आज की class में हमने जो है discuss किया the human ear जिसमें हमने यह देखा कि human का जो ear कैसे sense करता है हम सबको पता है कि हमारा जो ear है वो एक sense organ है जो sound को detect करता है outer ear जो sound की wave होती है उसको collect करके middle ear को देता है middle ear में three bones होती है जिसके through वो masses transfer हो जाता है यानि वो wave या वो vibration transfer हो जाता है बेटा किसको inner ear को inner ear के अंदर liquid होता है जिसमें hair like structure अंदर होते है और vibration की वज़ा से वो wave जो है वो उस liquid में create होती है जिससे उस hair like structure में भी wave हो जाती है और उसी hair like structure से क्या attach होता है उससे attach होता है हमारा auditory nerve जिसका connection होता है बेटा हमारे brain से जिससे हम sound को सुन पाते हैं यानि हमारा brain sound को सुन पाता है उसके बाद हमने next topic discuss किया loudness की, loudness किस पर depend होता है amplitude पर अगर amplitude बढ़ा दो तो कोई sound loud हो जाएगा और amplitude घटा दो तो sound feeble की category में आ जाएगा pitch के बारे में उसके बाद discuss किया pitch relate करता है किस से बेटा frequency से, अगर आपने frequency बढ़ा दी मतलब वो high pitch wise है frequency कम हो गई, मतलब वो low pitch wise है ये example अच्छा है इसका male and female, human male and female, male की low pitch wise है यहनि एक second में हमारा जो vocal cord है वो कम time क्या कर रहा होगा vibrate कर रहा होगा as compared to female उसके बाद last topic हमने discuss किया music music एक pleasant sound होता है जो हमारे ear को बहुत ही स्कून देता है या हमें अच्छा लगता है हमें stress से बाहर निकालता है लेकिन अगर इसी music को हम क्या कर दे loudness, इसका loud कर दे music को तो वो noise में convert हो जाएगा जिसमें हमने music के कुछ instrument के बादे में discuss किया, कुछ string instruments हैं जिसमें guitar और sitar की बात की हमने और कुछ ऐसे instrument है बेटा जो air की through उससे sound produce किया जाता है जैसे flute हो गया, harmonium हो गया तो यह रहा आज की class बेटा आपको कोई doubt होगा तो comment box में write करिएगा फिर मिलेगे next class में Thank you so much, thanks for watching all of you